Hello friends, welcome to the big news series of Civil Stap. कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, आज की जो हमारी न्यूज़ है जो हम डिस्कस करने वाले हैं that is related to the story of Joymoti. Okay, तो ये न्यूज़ में कहाँ से आया और किस वजह से हम इनको डिस्कस कर रहे हैं। Prelims once again important target यहाँ पर रहेगा इस वीडियो का। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से चाहे इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना हो, पर प्रीलिम्स का क्वेश्चन फंसने की उम्मीद है यहाँ पर। ठीक है, तो सबसे पहले न्यूज क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं इसको, वो देख लेते हैं। तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ये वीडियो आपको मिल रहा है फ्राइडे को, शनिवार को यानी कल उन्होंने जाना है असम। ठीक है, और जो मोदी जी का वेन्यू है जहां पर जाकर के उन्होंने असम गवर्नमेंट के कुछ इनिशिएटिव्स जो है लॉन्च करने हैं, जैसे वो कुछ वन लाख जो इंडिजिनस कम्युनिटीज हैं असम की, वहां पर उनको लैंड डॉक्यूमेंट्स जो है डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अब इंपॉर्टेंट ये नहीं है हमारे लिए कि मोदी जी क्या करने गए थे वहां पर, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि जहां पर ये इवेंट ऑर्गेनाइज हो रहा है, जहां पर इस इवेंट का जो वेन्यू है, ठीक है, that is the historic Jerenga Pothar, और ये अपर असम के शिवासागर डिस्ट्रिक्ट में है। ओके, जो आपका ये जेरेंगा पोथार है, जो ये शिवासागर डिस्ट्रिक्ट है, it was earlier known as Rangpur Sivasagar and it was one of the powerful seat of Ahom dynasty, जो असम रीजन में रूल कर रहे थे बेसिकली मिडिवल इंडिया के टाइम पर। एंड अराउंड सिक्स सेंचुरीज तक इन्होंने यहाँ पर रूल किया है, अगर आप देखें 1228 से लेकर 1826 तक। ठीक है, तो यहीं से अब ये जो है स्टोरी चलनी शुरू होगी। तो हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस क्या है जेरेंगा पोथार की? देखिए, ज्यादातर जो अहोम किंग्स हैं उनके जो करेज की स्टोरीज हैं वो बहुत अच्छे से डॉक्यूमेंटेड हैं, आपको उनके रिटर्न रिकॉर्ड्स मिल जाएंगे। पर एक बहुत कम जाने जाने वाली स्टोरी है, that is of Joymoti. Okay, nineteen century तक तो इनको कोई भी नहीं जानता था, बट टुडे इनकी थोड़ी अगर आप देखो पॉपुलैरिटी इंक्रीज हुई है because movies वगैरह भी बनी इनके ऊपर आपके नाइनटीन थर्टीज के अराउंड में, तो उसके बाद ये पॉपुलैरिटी इनकी इंक्रीज होने लगी और ये एक सिंबल ऑफ इंस्पिरेशन जो है निकल करके आई। अब हुआ क्या, कहानी के रूप में देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जहां पर मुझे लगेगा कि हाँ यहाँ पर आपके प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, वहां पर मैं आपको टोक दूंगा, नहीं तो बस कहानी सुनते जाओ ताकि एक अंडरस्टैंडिंग बन जाए, उससे ज्यादा नहीं। एक तो जैसे जॉयमोती, अब यहाँ पर आपको पता चल गया, अगर क्वेश्चन आता है जॉयमोती से रिलेटेड तो आप वो इजीली उसको आसाम और अहोम डायनेस्टी से रिलेट कर दोगे। ओके, तो हुआ क्या, 1671 से लेकर 1681 तक जो अहोम किंगडम था वहां पर जैसे मुगल्स के टाइम पर हुआ था, किंग मेकर्स का टाइम आ गया था। ठीक है, जो मिनिस्टर्स थे वो इंपॉर्टेंट रोल में आ गए थे, इंपॉर्टेंट पावर मिल गई थी नोबेल्स को, और वो डिसाइड कर रहे थे कि किंग कौन बनेगा। तो एक तरह की मिनिस्टीरियल सुपीरियॉरिटी यहां पर अहोम किंगडम में भी होने लगी। ठीक है, प्राइम मिनिस्टर जो होते थे, नोबल्स जो होते थे, वो ज्यादा पावरफुल थे एज कंपेयर टू किंग जो पपेट्स हुआ करते थे। ठीक है, और इसी समय एक व्यक्ति का हमारे पास नाम आता है, his name was Sulikphaa. ठीक है, जिनको लौरा राजा के नाम से भी जाना जाता है, and he was the boy prince.
तो लौरा राजा और उनके प्रधानमंत्री ललुकसाला बोरफुकन, इन्होंने क्या किया, जितने पॉसिबल हेयर्स थे अहोम डायनेस्टी को उनको ट्रैक करना शुरू किया और उनको मारना शुरू कर दिया ताकि थ्रोन और लौरा राजा के बीच में कोई ना आ पाए। ठीक है, वैसे ही प्रिंस गोदापनी थे। प्रिंस गोदापनी जो थे वो जॉयमोती के पति थे और लौरा राजा जो है वो प्रिंस गोदापनी को भी मारना चाहते थे, लेकिन प्रिंस गोदापनी जो है नागा हिल्स में जाकर छुप गए। ठीक है, इससे पहले लौरा राजा के आदमी उन्हें ढूंढ पाते और मार पाते, वो जाकर के छुप गए। तो लौरा राजा ने क्या किया, गोदापनी की जो वाइफ थी जॉयमती उसको पकड़ा और ये सोचा कि अगर गोदापनी को हम बंदी बना लेंगे तो सॉरी जॉयमती को अगर हम बंदी बना लेंगे तो Godapani will come and save her. Okay, पर ऐसा हुआ नहीं। ठीक है, उसको टॉर्चर किया गया, जॉयमती को कंटिन्यूअसली काफी डेज तक टॉर्चर किया गया, एक थॉर्नी प्लांट से उनको टाई कर दिया गया। ठीक है, लेकिन फिर भी जॉयमती ने कोई इंफॉर्मेशन अपने हस्बैंड के बारे में नहीं बताई एंड टॉर्चर की वजह से ultimately she died, she sacrificed her life. और बाद में जॉयमती के हस्बैंड ही जो है राजा बने और एक स्टेबिलिटी और पीस जो है असम में या असम अहोम डायनेस्टी में आनी शुरू हुई। अब जेरांगा पत्थर वही जगह है जहां पर जॉयमती को टॉर्चर किया गया था, यह सिग्निफिकेंस है। ठीक है, तो जेरांगा पत्थर अगर आपसे जैसे UPSC कई बार इस तरह के सवाल भी पूछ लेता है कि the historical significant place of Jerenga Pathar is in which state, तो ये एक सिंपल सा सीधा सा क्वेश्चन तो यही हो गया, लेकिन इसका आंसर भी तब दे पाएंगे जब अपने को पता होगी कहानी। ठीक है, अब हिस्टोरियंस का क्या कहना है कि जेरांगा पत्थर की जो ये एपिसोड है, जो ये स्टोरी है सारी, ये अच्छे से हिस्ट्री में रिकॉर्डेड नहीं है। ठीक है, और जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हुआ करते थे, अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट टर्म आने वाली है जो प्री के लिए इंपॉर्टेंट होती है, जो अहोम किंगडम के या अहोम एरा जो क्रॉनिकल्स हुआ करते थे उनको क्या कहा जाता था, बुरांजी। ये देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म आ गई, सीधा सीधा क्वेश्चन ऐसी टर्म्स के ऊपर भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इसमें इसको अच्छे से रिकॉर्ड नहीं किया गया क्योंकि ये माना जाता था कि स्टोरीज वही रिकॉर्ड होती थी क्रॉनिकल्स में जो किंग्स चाहते थे कि रिकॉर्ड हो। ठीक है, लेकिन this story जो है पास ऑन हुई generation to generation through a word of mouth. Okay, and with time आप देखो 1935 में जैसे मैंने आपको बताया ज्योति प्रसाद अग्रवाला जो एक कल्चरल आइकॉन थे उस समय के, उन्होंने फर्स्ट असामीज फीचर फिल्म बनाई जिसका नाम था जॉयमती। ठीक है, और वहां से जॉयमती के सेक्रीफाइसेस और स्ट्रेंथ की स्टोरी जो है लोगों तक पहुंचनी शुरू हुई एंड वो पब्लिकली जो है फेमस होनी शुरू हो गई। ठीक है, तो ये है जेरेंगा पत्थर की सिग्निफिकेंस और स्टोरी। ठीक है, तो यहां से अगर अनट्रेडिशनल सा हिस्ट्री का कोई क्वेश्चन आता है जो UPSC आजकल बहुत सारे पूछ रहा है, तो यहां से आप इजीली उसको निकाल दोगे। अब जेरांगा पत्थर जो है ये एक प्रोटेक्टेड साइट नहीं है, आर्कियोलॉजिकल प्रोटेक्टेड साइट नहीं है, लेकिन इसके विसिनिटी में, इसके अराउंड जो है बहुत सारी नंबर ऑफ प्रोटेक्टेड साइट्स हैं, which includes Napukhuri tank to its east, Pohugarh which is a natural zoo that was also built during the Ahom era to its west. Okay, अगर आप देखो इसके क्लोज में एक जॉय सागर टैंक भी है which was once again built by one of the Ahom king called Swargadeo Rudra Singha in 1697 and the Vishnu Dol temple. ठीक है, तो अगर आप असम स्टेट से हो और असम स्टेट के कुछ एग्जाम्स दे रहे हो तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। ओके, तो ये एक वीडियो जो है आपको प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेगा, दो मेंस में इसकी सिग्निफिकेंस इतनी ज्यादा नहीं रहेगी। अब जो ये आर्टिकल हमने आपको कराया है, इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल था, उसको हमने आपको डिस्कस कराया, उसमें इसके पॉलिटिकल रीजंस भी गिवन थे कि, uh, why mister Narendra Modi has chosen such a venue. Okay, तो वो हमारे लिए इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं आपको एक बार बता देता हूं, वेन्यू को इसलिए चूज किया गया है बिकॉज जो ये नॉर्थ असम वाला रीजन है यहीं पर सबसे ज्यादा सी ए ए के प्रोटेस्ट भी हुए थे। तो यहां पर नरेंद्र मोदी जी अब जो लैंड राइट्स है वो डिस्ट्रीब्यूट कर कर एक तरह से ये रिप्रेजेंट करना चाहते हैं कि गवर्नमेंट के जो एफर्ट्स थे वो एकदम राइट डायरेक्शन में थे, ताकि जो लोकल ट्राइबल कम्युनिटीज हैं उनको जो लैंड राइट्स हैं वो मिले। ओके, तो लेकिन उसमें हमें ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसको आप ज्यादा मेंस के अंदर भी आप एज अ पॉइंट यूज नहीं कर सकते क्योंकि काफी ज्यादा पॉलिटिकल, अ, एस्पेक्ट है वो। ओके, चलिए तो इस वीडियो को यहीं पर खत्म करेंगे दोस्तों। आई होप आपको मजा आया होगा, अ, स्टोरी समझने में और प्रीलिम्स में आपको कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट जरूर मिलेगा। तो वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। जनरल डाउट्स के लिए आप कॉल कर सकते हैं 8146207241 पर या फिर मेल कर सकते हैं hello at the rate civilstap dot com पर। कोर्सेज एक्सप्लोर कर सकते हैं W W W dot courses dot civil stap dot com पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलेंगे दोस्तों अगले किसी बिग न्यूज वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.